नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे केंद्र सरकार के एक बड़े फैसले के बारे में, क्योंकि यह बड़ा फैसला जो है एक तरह से कह लें कि लड़कियों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण बताया जा रहा है। केंद्रीय कैबिनेट ने बुधवार को दो बड़े सुधारों से जुड़े हुए विधेयकों को मंजूरी दे दी। बता दें कि सरकार की तरफ से पहला बड़ा सुधार लड़कियों के विवाह की उम्र से जुड़ा हुआ है। बता दें कि मोदी सरकार के कार्यकाल में विवाह के संबंध का यह दूसरा सबसे बड़ा सुधार है, जो कि समान रूप से सभी धर्मों के लिए लागू होगा। कैबिनेट ने लड़कों और लड़कियों के विवाह की न्यूनतम उम्र एक समान यानी कि 21 वर्ष करने के विधेयक को मंजूरी दे दी है। यह कानून लागू हुआ तो सभी धर्मों और वर्गों में लड़कियों के विवाह की न्यूनतम उम्र बदल जाएगी। आइए अब जान लेते हैं आखिर इस विधेयक में संशोधन की जरूरत कैसे महसूस की गई। बता दें कि लड़कियों की शादी की उम्र पर विचार के लिए एक टास्क फोर्स बनी थी, जिसने अपनी रिपोर्ट बीते साल दिसंबर में नीति आयोग को सौंपी थी। इस टास्क फोर्स ने युवतियों के विवाह की उम्र बढ़ाकर 21 वर्ष करने का पूरा रोल आउट प्लान सौंपा था, जिसमें उसे समान रूप से पूरे देश में सभी वर्गों पर लागू करने की मजबूत सिफारिश की। 10 सदस्यों के टास्क फोर्स ने देश भर के जाने माने स्कॉलर, कानूनी विशेषज्ञ, नागरिक संगठनों के नेताओं से परामर्श किया। वेबिनार के जरिए देश के सीधे महिला प्रतिनिधियों से बातचीत कर रिपोर्ट को बनाया गया। यूनिसेफ के अनुसार भारत में हर साल 15 लाख लड़कियों की शादी 18 साल से कम उम्र में हो जाती है। बता दें कि मोदी सरकार के कार्यकाल में शादी विवाह के संबंध यह दूसरा सबसे बड़ा सुधार है, जो कि समाज रूप से सभी धर्मों के लिए लागू होगा। इससे पहले कैबिनेट ने एनआरआई मैरिज को 30 दिन के भीतर पंजीकृत कराने का बड़ा फैसला उठाया था। अब सरकार ने लड़कियों की शादी के लिए उम्र सीमा 21 साल भी निर्धारित कर दी है। आइए अब जान लेते हैं इससे पहले कब हुआ था इसमें बदलाव। टास्क फोर्स ने शादी की उम्र समान यानी कि 21 साल रखने को लेकर चार कानूनों में संशोधन की सिफारिश की। युवतियों की यानी कि लड़कियों की न्यूनतम उम्र में आखिरी जो बदलाव हुआ था वो था 1978 में, और उसके लिए शारदा एक्ट उन्नीस सौ उनतीस में परिवर्तन कर उम्र 15 से 18 की गई थी। आपको बता दें कि भारत के जनगणना महापंजीकरण के मुताबिक देश में 18 से 21 साल के बीच विवाह करने वाली युवतियों की संख्या करीब 16 करोड़ है। इस विधेयक के संसद के पास होने पर वोटर आईडी के आधार कार्ड से जोड़ने के साथ ही नए वोटरों को रजिस्ट्रेशन के ज़्यादा मौके मिलेंगे। माना जा रहा है कि ये दोनों विधेयक संसद के मौजूदा सत्र में ही पेश किए जाएंगे। यह दोनों ही सुधार अपने आप में एक क्रांतिकारी माना जा रहा है। लड़कों और लड़कियों के विवाह की न्यूनतम उम्र एक समान करने की घोषणा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने साल 2020 में लाल किले से अपने संबोधन के दौरान किया था। वहीं चुनाव सुधारों का मुद्दा चुनाव आयोग भी काफी समय से उठाता रहा है। ऐसे में अब जो है लड़के और लड़कियों की उम्र सीमा 21 साल निर्धारित करने के विधेयक जो है वह संसद भवन में एक तरह से कहने की विधेयक को मंजूरी दे दी गई है। अब जब यह कानूनी रूप बन जाएगा उसके बाद से कहा जा रहा है कि मोदी सरकार का यह एक बड़ा फैसला होने वाला है। और हो भी क्यों नहीं, क्योंकि लड़के और लड़कियों दोनों को जो है समान ये अधिकार मिल जाएगा उम्र शादी को लेकर, और साथ ही साथ वोटरों को लेकर भी कि 21 साल के उम्र तक में जो है अब वोटरों को लेकर भी कहा जा रहा है कि उनको भी जो है इसके तहत जोड़ा जाए। बिहार और बिहार से जुड़े हुए और भी ऐसे इन खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।